हेलो दोस्तो मैं का नहीं है एक बारी फिर से स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल हिंगलिश क्यान पे जहां पे आपको स्कूल, कॉलेजेश और से जुड़ी टिप्स और अप्डेट्स मिलते रहती हैं तो दोस्तो आज है 24 तारिक और जैसा कि दिल्ली इंवर्स्टी की तरफ से जो नोटिस आया था रिगार्डिंग फॉर्थ कट अफ लिस्ट के लिए तो उसके अकॉर्डिंग जो फॉर्थ लिस्ट आनी थी वो 24 दिसंबर को ही आनी थी यानकि आज और सेम एज 24 दिसंबर यान उनकी फॉर्थ लिस्ट आई है या नहीं आई है तो देखिए अभी हम चेक करते हैं कि जो दियू बेड के तीनों ही कोर्से उनमें से किन किन कोर्से के लिए लिस्ट आई है बागी अगर आप खुछ चेक करना चाहते हैं तो वह भी आप या तो इस वेबसाइट के थू कर स भी आप ओफिशियली चेक कर सकते हैं डियू के रिगार्डिंग जो भी उनकी कटफ लिस्ट आती है वो तो अभी यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूं कि पीजी लिस्ट पे जहां हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जितने भी पीजी के कोर्स होते ह उनकी कटफ लिसस्ट आयी है या नहीं आयी है फौर्थ तो यहाँ पे फौर्थ कटफ लिस्ट का सचिन हो गया हो गया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किन-की कोर्स के लिए बात करनी है जिसमें से बियड विज्वाशियल παूरिमेंट है तो जैसा कि हम यह सेक्षन में आप देख सकते हैं कि B8 और B8 MR का जो है वो section अभी खाली है वहाँ पे कुछ सब नहीं हो रहा है बट B8 visual impairment वालों के लिए जो fourth list है वो आ चुकी है तो आप अभी इसे download कर सकते हैं बागी जो B8 MR and B8 normal की है उसकी अभी तक नहीं आई है आप जो official website है doe.du.ac.in वहाँ पे भी आप चेक करेंगे तो वहाँ पे भी show नहीं हो रही है बट very soon आपके लिए भी जो fourth list है वो आ जाएगी बट अभी हम B8 special education वालों के लिए चेक कर लेते हैं कि इनकी क्या cut-off रही है fourth list में किन बच्चों का admission हुआ है और कितने तक हुआ है तो यहाँ पे हमारी यह list डाउलोड होकर आ चुकी है और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो unreserved category है उसमें B8 visual impairment में केवल एक ही बच्चे का admission हुआ है इसका नाम सुमीत कुमार जा है और इनकी जो marks रहे हैं वो 272 रहे हैं और इनकी जो rank थी वो 6 rank रही है पाकि इनका admission हुआ है आंज जब केटेगरी में डियू visual impairment में इसी तरह यहाँ पे OBC category में भी केवल एक ही बच्चे का admission हुआ है जिनके 211 marks है और इनका नाम सोनी तोमर है फिर इसी तरह एक ही एक बच्चो का admission हुआ है हर एक category में like ST में भी आप देखें तो यहाँ पे 210 marks पे एक बच्चे का admission हुआ है जिसका नाम सौरब है और इसी तरह ST में देखते हैं तो ST में cut-up close हो चुकी है और EWS के लिए भी यहाँ पे सायद किसी भी बच्चे का admission नहीं हुआ है तो इस तरह से आपने देखा कि केवल एक ही एक बच्चे का admission हुआ है हर एक category में DU BAE visual impairment वालों में तो इसी तरह जो MR के list आएगी और BAE normal के list आएगी तो हम आपको notify कर देंगे इसी चैनल के मादम से बस आप चैनल को subscribe करके हमाँ साथ जुड़े रहेगा बांकी BAE की जैसे भी fourth list आती है उसके बाद हम एक पूरा data analysis करने के बाद भी वीडियो लाएंगे तो वो भी आपको इसी चैनल के मादम से मिल जाएगी बांकी आपको अगर preparation करने है 2022 के लिए BAE के लिए तो आप चैनल को subscribe करके जुड़ सकते हैं क्योंकि हम आपको preparation related videos भी plus suggest भी करते रहेंगे कि क्या material आपको पढ़ना है और कहां से कितना पढ़ना है क्योंकि हमने बहुत ही बारीकी से देखा बारीकी से समझा बारीकी से देखा है उन्हें भी अच्छे से देखा है समझा है कि क्या pattern रहा है और किस तरह से कोशन आ रहे हैं किस background आ रहे हैं हम जितना भी हो सकेगा हम अपना best देंगे आपकी preparation के लिए and I hope you will get success in your next upcoming exam and you will correct that so thank you so much for watching this video मिलते सी प्रकार की next video में तब तक लिए जुड़े रहे हैं and thank you so much once again जहिन जैबार